दोस्तो लोकी खाना तो बहुत लोगों को पसंद नहीं होता है लेकिन सरीर के लिए खाना पड़ता है लेकिन आप लोकी को अलग-अलग तरीकों से खा सकते हैं जैसे लोकी की सबजी या लोकी का जूस या लोकी का पकोडा लोकी का कोपता आदी लोकी के कई ऐसे गुण है जो गंभीर बिमारियों में ओस्दी की तरह काम करते हैं बार से हरी और अंदर से सफेद दिखने वाली लोकी के अंदर चानवे परतिसत पानी होता है लोकी बहुत फायदिमंद होती है ये बालो इसकीन और सेहत के लिए फायदिमंद होता है लोकी एक फायदिमंद सबजी है जिसके सेवन से आप कहीं तरह की बिमारियों से रहत पा सकते है आज हम आपको बताएंगे लोकी का सेवन करने के बाद इन दो चीजों को गलती से भी नहीं खाना चाहिए वरना यह आपके पेट में जहर बना देगा दोस्तो लोकी और करेले को एक साथ नहीं खाना चाहिए अगर आप लोकी की सबजी और करेले का एक साथ सेवन करते हैं तो यह आपके पेट में जहर बन जाएगा इससे आपको उल्टिया होने लगेगी इसके साथ ही आपके नाक से बहुत सारा खून आ सकता है लोकी की सबजी खाने के बाद चुकुंदर नहीं खाना चाहिए अगर इन दोनों का साथ में सेवन करते हैं तो हमारे चेहरे पर बहुत सारे दाने होने लगते हैं साथी यह पेट को भी नुकसान पहुंचाता है दोस्तु अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें